नमस्कार भाइयों और बहनों, junglee medicine यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। भारत में काफी सारी ऐसी चमत्कारी और अद्भुत वनस्पतियां हैं जिनके स्पर्श मात्र से अनेक प्रकार की व्याधियां दूर हो जाती हैं। इन्हीं में से एक वनस्पति है सहदेवी। इस वनस्पति के अद्भुत औषधीय फायदे और पहचान जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको हमेशा काम आएगी। और यदि आप दुनिया की सभी प्रकार की जड़ी बूटियों की पहचान और उनके औषधीय फायदे जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल junglee medicine यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और सभी प्रकार के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए। पहले हम आपको इस पौधे की पहचान करा देते हैं। यह पौधा संपूर्ण भारत में देखा जा सकता है और दो से तीन चार फीट तक का ये ऊंचा हो जाता है। वर्षा काल में यह अपने आप ही उत्पन्न हो जाता है। आप इसको सड़कों के किनारे, खाली पड़ी जमीन पर, खंडहरों में, नदी नालों के आसपास कहीं पर भी देख सकते हैं। यह अगस्त माह से फरवरी तक फलता फूलता है। उसके बाद गर्मियों में यह सूख जाता है। इस पर इस तरह के छोटे छोटे नीले रंग के, जो कुछ गुलाबी रंग की आवा लिए भी होते हैं, फूल खिलते हैं। जब सहदेवी के फूल गर्मियों में सूख जाते हैं तो यह रुई की तरह उड़ने लगते हैं, जिसके साथ इसके कुछ बीज भी होते हैं जो अगली वर्षा काल में अनेक पौधे उत्पन्न करने की क्षमता रखते हैं। सहदेवी के फूल कुछ हद तक गाजर घास की तरह दिखते हैं, लेकिन पत्तों से आप इसको पहचान सकते हैं। इसके पत्ते इस तरह के होते हैं जिससे आप सहदेवी को आसानी से पहचान सकते हैं। अलग अलग क्षेत्रों में इसको अलग अलग नाम से जाना पहचाना जाता है। नामों की अधिक जानकारी के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहां पे आपको इसके अन्य भाषाओं के नामों की जानकारी मिल जाएगी। वैसे इसका वानस्पतिक नाम है वर्नेसिया साइनेरिया। आप इस पौधे को क्या नाम से जानते पहचानते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आयुर्वेदिक मत अनुसार सहदेवी का पौधा उष्ण, लघु, तीक्त, रूक्ष तथा कफवात शामक होता है। यह निंद्राकारक, मूत्रकुच्छु, विषम ज्वार तथा सिद्धनाशक होती है। सहदेवी का पंचांग शीतल, मधुर और बलकारक होता है। चलिए अब सहदेवी के औषधीय प्रयोग जानते हैं, जिनकी सहायता से आप विभिन्न प्रकार के रोगों को दूर कर पाएंगे। ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिएगा। सहदेवी का औषधीय प्रयोग के साथ साथ तांत्रिक प्रयोग भी बहुत अधिक किए जाते हैं, क्योंकि सहदेवी में इतने सारे औषधीय गुण होते हैं कि मात्र इसको स्पर्श करने से काफी सारे रोग दूर हो जाते हैं। यदि किसी को बुखार है तो इसकी जड़ को सिर पर बांध देने से बुखार ठीक हो जाता है। यदि आप इस पौधे को नष्ट नहीं करना चाहते हैं तो फिर इसके तने को काटकर लगभग एक से डेढ़ इंच का तना ले लीजिए और उसको फाड़कर बीच में दो हिस्से कर लें और एक एक हिस्से को दोनों हाथ की कलाइयों पर जहां पर नस होती है किसी भी धागे या कपड़े से बांध दें। ऐसा करने से आपका बुखार आधे घंटे के अंदर ही उतर जाता है।
यदि किसी को गले के रोग हैं तो इसकी जड़ को गले में बांध देने से गले के रोग दूर होने लगते हैं। खास करके घेंघा रोग में ये फायदा करती है। महिलाओं में ल्यूकोरिया की समस्या को दूर करने के लिए इसके पंचांग को फूल पत्ते जड़ तना सभी को कूट पीस कर बारीक चूर्ण बनाकर रख लें और एक से दो ग्राम की मात्रा में सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से ल्यूकोरिया, सफेद पानी आदि की शिकायत दूर होती है। तथा जो स्त्रियां निसंतान हैं और संतान सुख से वंचित है, वह इसके चूर्ण का दो से तीन ग्राम की मात्रा रोज सुबह शाम कुछ महीनों तक सेवन करती हैं तो उनके बांझपन की समस्या ठीक हो जाती है। जो व्यक्ति अनिद्रा रोग से परेशान है, यानी कि रात को नींद नहीं आती है, वह अपने तकिए के नीचे सहदेवी का पौधा या फिर सहदेवी की जड़ रखकर सोएं तो उनको अच्छी नींद आती है तथा धीरे धीरे अनिद्रा रोग इससे दूर होने लगता है। हो सकता है कि कुछ लोगों को हमारी बातें अटपटी लगे, लेकिन जो व्यक्ति आयुर्वेदिक में रुचि रखते हैं वह हमारी बातों से सहमत होंगे, क्योंकि सारा ज्ञान आयुर्वेद के ग्रंथों से निकाला गया है। जिन व्यक्तियों को स्वप्न दोष की समस्या है वह सहदेवी के पंचांग का दो से तीन ग्राम चूर्ण सुबह शाम पानी के साथ सेवन कर सकते हैं या फिर इसका काढ़ा बनाकर सेवन करें तो बहुत ही अच्छे लाभ देखने को मिलते हैं। पेट संबंधी विकारों को दूर करने के लिए सहदेवी एक उत्तम औषधि मानी जाती है। इसका काढ़ा बनाकर सेवन किया जा सकता है या फिर इसके चार पांच पत्तों को रोज सुबह शाम खाने से भी पाचन संबंधी विकार दूर होते हैं। सहदेवी के पौधे को आप अपने घरों में गमले के रूप में भी लगाकर रख सकते हैं और इसका औषधीय लाभ ले सकते हैं। विसर्प और पामा रोग में सहदेवी के पत्तों का रस निकालकर लेप करने से बहुत ही अच्छे लाभ मिलते हैं। सहदेवी के पंचांग का चूर्ण बच्चों को एक से आधी ग्राम मात्रा में देना चाहिए तथा बड़े दो से चार ग्राम तक या फिर आधी चम्मच तक ले सकते हैं। सहदेवी का तेल भी बनाया जाता है। इसके पत्तों का रस निकालकर तेल में सिद्ध करके इस तेल की मालिश करने से सभी प्रकार के बुखार दूर होते हैं तथा चर्म रोगों में भी यह अच्छा लाभ करता है। उम्मीद करते हैं कि आज की जानकारी आपके लिए लाभकारी रहेगी। यदि आप भी इस वनस्पति के बारे में कोई जानकारी देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी मित्रों के साथ शेयर कीजिए। आपको फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। नमस्कार।